नमस्कार, मैं Dr. Shantanu Kumar Gupta. आज मैं video बना रहा हूं कि पोस्ट ऑपरेटिव केयर कैसे करनी है अपनी आंख की आफ्टर cataract surgery, मतलब ऑपरेशन के बाद आपको किन किन बातों का ध्यान रखना है। तो जब पेशेंट का ऑपरेशन हुआ होगा आपका, या तो टॉपिकल एनेस्थीसिया में हुआ होगा या तो लोकल एनेस्थीसिया में। टॉपिकल मतलब आपको कोई इंजेक्शन नहीं लगा होगा और लोकल मतलब आपको इंजेक्शन लगा होगा। दोनों ही केस में टॉपिकल में आपकी पट्टी या तो आपको लगी ही नहीं होगी या आधे घंटे बाद पट्टी हट गई होगी, और लोकल एनेस्थीसिया में अगर आपका ऑपरेशन हुआ है तो उसमें आपको ओवरनाइट पैचिंग हुई होगी। जब एक बार पट्टी खुल जाती है तो आपको क्या-क्या बात का ध्यान रखना है कि इमीडिएटली पट्टी खुलने के बाद आपको अपने ड्रॉप्स चालू कर देने हैं। ड्रॉप्स को एक क्लीन एरिया में स्टोर करके रखना है, जहां से जो भी आपको डालेगा ड्रॉप वो वहां से उठाएगा। जो भी आपको ड्रॉप डाल रहा है वो उसका हाथ क्लीन होना चाहिए, या तो सैनिटाइज कर ले या साबुन से धो ले। ड्रॉप यूज करते समय आपको इस बात का ध्यान रखना है कि ड्रॉप का जो ये कैप होता है उसका अंदर का सरफेस ये कांटेक्ट में ना आए, क्योंकि अगर ये कांटेक्ट में आएगा तो ये ड्रॉप फिर कॉन्टामिनेट होगा, इसमें बैक्टीरियल ग्रोथ हो सकती है। ड्रॉप को डालने के लिए आपको ये करना है कि नीचे वाली लिड को, पेशेंट की नीचे वाली लिड को आइदर लाइंग डाउन पोजीशन में या बैठे में थोड़ा सा नेक को पीछे बेंड करके नीचे वाली लिड को पुल करना है। जो यहाँ पे गैप बनता है वाइट वाले पोर्शन और लिड के बीच में, उस गैप में आपको एक ड्रॉप छोड़नी है। एक बार में एक ड्रॉप मैक्सिमम आपको डालनी है, मतलब एक ड्रॉप का एक ही ड्रॉप डालना है आपको। सेकेंड ड्रॉप वेस्टेज ही होती है, तो आपको एक से ज़्यादा ड्रॉप डालने की ज़रूरत नहीं है। आपको मल्टीपल ड्रॉप्स दी गई होंगी, या तो दो ड्रॉप होंगी या तीन ड्रॉप होंगी या चार ड्रॉप होंगी, और हर एक ड्रॉप का एक ही बूंद आपको डालना है, एक से ज़्यादा बूंद डालने की ज़रूरत नहीं होती। डालने के बाद पेशेंट 15 सेकेंड 20 सेकेंड आंख बंद करके रखेगा, फिर आप 5 मिनट वेट करेंगे और फिर सेकेंड ड्रॉप डालेंगे। तो एटलीस्ट 3-4 मिनट 5 मिनट का गैप होना चाहिए दो ड्रॉप्स के बीच में, तो ज़्यादा इफेक्टिव होता है। उसके बाद आपको ड्रॉप्स के अलावा टैबलेट्स कुछ रहेंगी, वो टैबलेट्स आपको जैसे भी डिस्क्राइब किया गया, जैसे भी बताया गया वैसे आपको यूज़ करना है। सेकंड, जो आपको नहाने का परहेज रहता है, नहाने का अलाउड रहता है आपको नेक्स्ट डे से। यहाँ से आप नहा सकते हैं, गर्दन से आप नहा सकते हैं, बट सर पे पानी डाल के आप एटलीस्ट एक हफ्ता रुकेंगे और या 10 दिन रुकेंगे to be on more safer side. उसके बाद ही आप नहाना स्टार्ट करेंगे। तब तक आंख में कुछ भी पानी नहीं जाना चाहिए। बेसिकली आपको आंख को धूल से, मिट्टी से, पानी से और मैकेनिकल ट्रॉमा से, इन चार चीज़ों से बचाना है। तो मेन आपको हाइजीन का ध्यान रखना है। बाहर आप 2-4 दिन बाहर जाना अवॉइड करिए, डस्टी इन्वायरमेंट में जाना अवॉइड करिए, घर पे रहिए 3-4 दिन। उसके बाद 3-4 दिन बाद आप जा सकते हैं। जो आपको गॉगल्स प्रोवाइड की गई है, या तो ट्रांसपेरेंट होगी या ब्लैक कलर की होगी, उसको आप लगा कर रखिए, केवल उसको सोते समय निकाल देंगे।
और करवट लेने के लिए आप जो जिस आँख का ऑपरेशन हुआ है उसके दूसरे साइड में करवट ले सकते हैं। उस साइड भी आप करवट ले सकते हैं, बट ध्यान रखना है कि सोते समय ऐसा ना हो कि तकिया जो आप यूज़ कर रहे हैं वो आँख से कांटेक्ट में हो, आँख से टच में हो। अच्छा, दूसरी चीज़ आप ये जो पोर्शन है आपका, जो पर्टिकुलर आई आप, आई आप, आपकी ऑपरेट हुई है, एक वाइप हम लोग प्रोवाइड करते हैं, उस वाइप से आप उस एरिया को क्लीन करेंगे। आपको आँख के अंदर कुछ नहीं क्लीन करना है, पेशेंट की आँख बंद रहेगी और बेसिकली जो भी क्लीन कर रहा है वो जेंटल प्रेशर दे के ऊपर ऊपर से क्लीन कर देगा, क्योंकि कई बार ड्रॉप्स का डिपॉजिट जमा हो जाता है तो उसको आपको क्लीन करना है। बाकी अदर देन दैट अगर आपको चेहरा थोड़ा साफ करना है तो चश्मे के ऊपर और चश्मे के नीचे वाला हिस्से को गीले तौलिए से आप पोंछ सकते हैं। उसके बाद आप खाने का कोई खास ऐसा परहेज नहीं होता है आफ्टर सर्जरी। आप जो भी इच्छा हो आपकी वो आप खा सकते हैं, जो भी आपका पहले से प्रिकॉशन चल रहा हो डाइट में, डायबिटीज़ के वजह से या किडनी पेशेंट है आपके तो उसके वजह से, वो आपको सेम कंटिन्यू करना है। और एक दो दिन हम लोग बोलते हैं कि आप थोड़ा सा लाइट फूड लीजिए जिस दिन आपकी सर्जरी हुई है, ताकि ईजिली डाइजेस्ट हो जाए। बट आज के एरा में जहाँ की माइक्रो इंसिजन cataract surgery होती है, जिसमें कि इंसिजन साइज बहुत ही छोटा होता है, तो खाने का ऐसा कोई प्रिकॉशन नहीं होता है। मूवमेंट आप कर सकते हैं, वॉक कर सकते हैं, मॉर्निंग वॉक कर सकते हैं। बस आपको ध्यान रखना है कि जहाँ भी आप हैं, जिस इन्वायरमेंट में आप हैं, वो डस्टी ना हो, वो वहाँ एक सर्टेन लेवल ऑफ एक हाइजीन हो जहाँ पे भी हैं आप। दस दिन जब बीत जाता है तो ये सारे प्रिकॉशंस काफ़ी कम हो जाते हैं। उसके बाद आप ऑलमोस्ट नॉर्मल जैसा ही सारा अपना डे टू डे एक्टिविटी कर सकते हैं। यूजुअली आपको जो रिफ्रैक्शन किया जाता है या चश्मे का नंबर की जो टेस्टिंग होती है वो at the end of three to four weeks होती है, ताकि तब तक रिफ्रैक्शन स्टेबल हो जाए और जो भी रेसिडुअल कुछ एरर अगर रह गया है तो उसको आपको चश्मे की मदद से वो आप।